कैथल स्थित सिरसा ब्रांच नगर में गांव नरन निवासी विनोद के डूबने की खबर सामने आई है। बताया जा रहा है कि युवक दोपहर के समय नहर में नहाने के लिए गया था, लेकिन जब युवक सिरसा ब्रांच के किनारे बैठा हुआ था तो उसका अचानक शरीर का संतुलन बिगड़ा और वो नहर में जा गिरा। परिजनों ने बताया कि विनोद को तैरना नहीं आता था, जिसके कारण यह हादसा हुआ। घटना की सूचना मिलते ही ग्रामीण और परिजन मौके पर पहुंचे और सर्च अभियान शुरू किया।
कल 11:30 बजे हमें सूचना मिली थी और हम तुरंत मौके पे आ गए थे और आते ही हमें प्रयास शुरू कर दिया था। लगभग ये 29 से 30 साल का लड़का है और बलवान इसके फादर का नाम है, इसका नाम विनोद है। और तब से हम प्रयास कर रहे हैं। मधुबन से गोताखोर भी बुला लिया था और प्रशासन से और मदद ली जा रही है। इरिगेशन डिपार्टमेंट से भी यहाँ बोट आ गई है, बोट के माध्यम से भी ढूंढने का प्रयास किया जा रहा है और अभी तक कोई सफलता तो नहीं मिली है, पर प्रयास जारी है।
तो गोताखोर कितनी संख्या में बुलाए गए हैं सर?
गोताखोर एक तो जो अपना मधुबन से बुलाया गया है, बाकी स्थानीय जो यहाँ लोकल ग्रामीण है उनकी मदद से, जो अच्छे तैराक हैं उनकी मदद से प्रयास किया जा रहा है।
तो क्या अभी तक कोई सुराग लग पाया है सर?
नहीं, अभी तक कुछ नहीं। रात भी 7:30 बजे तक हमने प्रयास किया था और आज भी सुबह 8:30 बजे से और अब तक प्रयास कर रहे हैं, पर अभी तक कोई प्रयास सफल नहीं हो पाया।
विनोद के पिता बलवान ने बताया कि विनोद पेशे से मजदूरी करता था। कल विनोद के डूबने की सूचना मिली, जिसके बाद घर में सन्नाटा पसरा है।
आपका लड़का क्या काम करता है?
बस ये दिहाड़ी मिलती थी।
अच्छा, कब हुआ ये घटना?
कल 11:30 बजे।
अच्छा, कब किसके द्वारा आपको पता चला ये?
दो बंदे होते थे साथ में, बहुत लड़का तीनों थे हैं ना नून बड़े दोबारा ऊपर आया नहीं।
हम्म। हम्म। लगभग कितने बजे की घटना है ये?
11:30 बजे, 11:30 बजे।
11, 11:30 बजे के अंदाजे की बात।
तो प्रशासन के द्वारा कोई मदद मिली है परिवार को या आप?
अब तक कोई नहीं मिले।
प्रशासन आया हुआ है, वो
हाँ।
गांव की मदद मिली सारे।
बोट बाट लेके अभी देखो क्या।
बता दें कि अभी तक विनोद की डेड बॉडी का कोई पता नहीं चल पाया है। स्थानीय पुलिस, ग्रामीण और गोताखोरों की मदद से सिरसा ब्रांच में सर्च अभियान हालांकि जारी है। बता दें कि पिछले कई दिनों से बरसाती पानी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है, जिसके कारण सिरसा ब्रांच ओवरफ्लो बह रही है। इसी तेज बहाव में विनोद फंस गया और जिंदगी की जंग हार गया। कैथल से जयपाल रसूलपुर, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।